अभी तक की कम्प्लीट अपडेट्स तो फियर सिकिंग रिलीफ पोर सीए स्पिरेंट्स इन ओनरेबल सुप्रीम कोड नो ऑफ-लाइन इग्जांब तिल सीए स्टूरेंट्स आर वेक्षिनेट इग्जांस वर पोस्पों लास्ट यह तो फोर सेफ्टी रिजन दिस यह अलोग आपको पता है कि आज सुप्रीम कोड में सी आई है कि अगेंस पील की हेरिंग होनी है आपको यह भी पता है कि जो जो शिक्स थाउजन सी सुदेंट्स ने पीम ओफिस को जो है रिप्रेजेंटेशन सेंगा था जिसमें क्या का प्रिश्ट रखी गई ती आप देख सकते है तो पोस्पां जोलाइ निवन सी एक्जामिशन बाइस सम्देश सो दा 3 lakh students appearing for the exams can get vaccinated 2 direct ICA to provide opt-out option and alternative attempt to the students who are unable to appear in the exam due to pandemic symptoms or just self declaration basically जो November 20 वाली opt-out facility थी वो to direct ICA to extend attempts for old-court students for one more year जलब दो attempt और तब मान के चले कि May 22 अपकर last attempt होना चाहिए यह उनी चाहिए प्रेयर रखी गई है to direct ICA to take permission from state the usage of admit card has a e-pass for traveling 5th for students who who centers are all together shifted to different states should be provided with transportation and accommodation facility और जब की PL की hearing है आज वो होने वाले 10.30 a.m. के बाद लेकिन उससे पहले अगर आपके कोई question, doubt concept नहीं समझ जाया हो बोर्ड हो चाहिए जाए यह नीट पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही है तो उसका solution है fill up आप अपने doubt को किसी भी time clear कर सकते हैं 3 easy steps सबसे पहले इस app को play store, app store से आप download कर लिए अपने mobile phone में आप अपने phone number से easily sign up भी कर सकते हैं अपने question का picture यह उसे type करके submit कीजिए और fill up आपको within 60 seconds इंडिया के top expert से आपको live call में connect करवा देगा सो आप देख सकते हैं कि आपके जो concepts को उनको कैसे live call में clear किया जा रहा है so it's that simple, have any question just ask fill up इस app को download करने का link आपको description box में मिल जाएगा और आप यूज़ कर सकते हैं refler code CTV001 वीडियो की thumbnail में देखने को मिल रहा हूँगा कि लिखे 22 CA students vs IC इसका meaning है जो तीन पीले फाइल करी गई थी उसमें से जो पहली पील लिस्ट हुई थी hearing ले वो थी सत्य ने रहा है यह जो पील थी CA students नहीं फाइल करी थी आप देख सकते हैं 22 CA students नहीं फाइल करी थी बाकी भी पील है उसमें CA students के बिहाफ में रिप्रेजेंटेटिव में ने जो है पील फाइल करी है तो होप करते जो भी आद डिसीजन हो सुप्रीम कोड की hearing में वो CA students के benefit में और जब भी उसके रिकार्णी में अपडेट होगा तो मैं आपको वीडियो के तुरू अपडेट कर दूँगा शॉट में और आप अपनी studies पर focus करते रहेगा और उसके लाप चैनल को subscribe करके notification bell ओपन करना बोलेगा और latest updates लाप टेलिगर आम ग्रूप भी जोइन कर सकते लिंक इन description box